अश्या सब हम बताते रहेंगे वही सुनते रहना कोई डाव टूट नहीं आता सुनो ध्यान से एक्सपेरिमेंट नमबर बन बच्चो पाला एक्सपेरिमेंट क्या है किसे ने ये प्रेडिकल किया और प्रेडिकल ये किया था जिस इनसान ने प्रेडिकल किया यही किया था जो बताने जा रहा हूं उसने एक डिस्क लिया यह डिस्क है एक बार फिर उसने इसी डिस्क को लिया इसे डिस्क को लिया एक बार फिर उसने इसी डिस्क के सेप का इसे डिस्क के सेप का रिंग ले लिया यह रिंग ले लिया तो यह प्रेडिकल जो जो अदमी प्रेडिकल कर रहा हूँ उसे के बाद बता रहा हूँ अब प्रेडिकल कैसे कर रहा था वह यह समझा रहा हूँ वो जो डेश के लिया था इसका रेडियस आर था और इसका मास M था वह यहां भी है radius r है और mass m है m है यहां पर वह यहां पर भी है यह ring safe है पर radius r ही है और mass भी m ही है material बदल दिया होगा यहां वही material थोड़ा मोटा ring बना दिया होगा कैसे बना दिया ring बनाया उसका radius और mass उतना ही है और यह पतला पतला प्लेट था डिस्क का और उसी को थोड़ा ring type का बना दिया वो same mass same radius same mass same radius अशे है इसे जब उसने suspend किया मतलब इसको हाथ से से लटकाया या यह कहिए कि इसको उठाया इसको उठाने में इस आदमी को force लगाना पड़ा था और जो force लगाना पड़ा था यह force F1 बराबर mg था इसे हम F0 कर देते हैं F0 बराबर mg था इसके बाद वही सेम बाड़ी को अब liquid surface पर रखा गया कहा रखा गया liquid surface पर और इस liquid surface पर रखकर इसे pull किया गया यह liquid है अब पानी के surface पर रखकर उसे खीचा गया तो अगर पानी के surface पर रखकर उसे उठाया जाए तो हमें ज़्यादा force लगाना पड़ा ज़्यादा force लगाना पड़ा क्योंकि जो liquid malicule है वो भी उसे अपनी और खीच रहे थे और यमजी भी खीच रहा था तो इसको खीचने वाला pull करने वाला दो force हो गया इस बार जब मेरे को force लगाना पड़ा तो जो force हम लिखेंगे F1 लिखेंगे और बच्चो F1 बराबर आया F0 जो था उससे थोड़ा ज़्यादा अब थोड़ा ज़्यादा माने F तो F1 बराबर कितना हुआ F0 प्लस F F ज़्यादा लगाया कुछ ज़्यादा force लगाना पड़ा दोसरी बार अब दोसरी बार सुनो जब हमने ring बना दी तो बच्चो इसको pull करने के लिए इस बार और ज़्यादा force लगाना पड़ा पाले से भी ज़्यादा force लगाना पड़ा अब इसको pull करने के लिए हमें और ज़्यादा force लगाना पड़ा इसको खीचना था या आदमी ने force लगा दिया अब जो force लगाया न ये force था F2 और F2 बराबर exactly double 2F देखो इसमें ये experiment लोगों ने किया अब इस experiment करने के वाद मालो आप ही practical करते तो आपके दिमाग में कुछ तो आई जाता एक तो आजाता कि भाई सभी पे MG है जैसे यहाँ पे वहां MG लगा तो यहाँ पे MG प्लस F लगा यहाँ पे MG प्लस 2F लगा मतलब यहाँ पे कौन सा चीज डबल हुआ है इसका कौन सा चीज इस जगां का वहाँ डबल हुआ है तो वहाँ पे जो length है यह 2PiR है और यहाँ पे जो length होगा जो liquid कहाँ पे contact में है तो liquid एक अंदर contact में है और liquid एक बाहर contact में है और इसमें liquid cable बाहर contact में है तो liquid का contact length यहाँ पे जितना है उसका ठीक double यहाँ पे है तो double तो यही है और उसी की वज़़ा से लगता है कि double force भी हुआ है तो लोगों ने का हो नहो यह जो force बढ़ा वो उसी लिए बढ़ा कि जो contact length बढ़ा तो जीतना ज़्यादा contact length उतना ज़्यादा force लग रहा है तब यह जो force आया जो EF है वो यह force किसके कारण आया due to contact length तो जो excess force हुआ वो किसके कारण आया due to contact length यहाँ पे जो contact length है L contact बराबर 2L है यहाँ पे L बराबर 2PiR तो यहाँ पे कितना है 2L है और जब contract length 2L है तो force भी क्या हुआ 2F हुआ तो बच्चों इसका मतलब EF किस पे depend कर रहा है ideal आओ contract length पर यही लोगों को समझा आया तब उन लोगों ने लिखा कि जो excess force है force F proportional to L proportional to L जब L तो F 2L तो 2F अब लिखा गया F बराबर proportional T constant TL proportional T constant में T लिख दिया वोला T माने tension surface tension से आरा तो लिख दो tension तो इसलिए T लिख दिया अब हम यहाँ पर लिखेंगे F बराबर T into L की जगा क्या लिखोगे L effective यह L effective है L effective हुआ contact length of liquid air interface liquid air interface मतलब liquid और air जहाँ पर मिले हो तो liquid air interface तो liquid air interface का जो length है उसी को contact length बोला गया liquid air interface क्या हुआ सुलो देखो यहाँ पर यह liquid है और liquid के बाहर क्या है air है तो liquid air interface हो गया ऐसे यहाँ पर भी liquid के बाहर air और यहाँ पर liquid के अंदर air तो एक liquid है उसके उपर क्या है air है मतलब यह काने का मतलब कि free surface कितना है air में जो liquid होगा उसे हम क्या कहेंगे free surface उसे को यहाँ पे technical नाम हम लोग लिखते हैं liquid air interface लिखते हैं तो वो contact length ही किताम में लिखा है तो contact length का मतलब वो हुआ liquid air interface तो बच्चों यह अब बराबर T into L effective आगया हूँ अब अगर इसका unit निकाला जाए unit of surface tension T unit of surface tension T तो इसका unit क्या लिखोगे बोलो newton per meter एक बार paper में पूछा गया है कि surface tension किसके equivalent है dimension में या unit में तो force constant तो K F वराबर K X तो K में भी आता F Y X और surface tension में भी आता F Y L तो इसका मतलब यह spring constant जैसा है surface tension spring constant जैसा है तो dimensional formula लिखना हो ना तो इसका लिख सकते हो M T minus 2 यह आपके exam में पूछा गया है आता है question आता है दो-दो quantity लिखा रहेगा इसमें लिखे कौन सही है तो dimension जिसके सही हैं दोनों के वही सही है तो इसमें लिखा था कि surface tension और spring constant दोनों का same dimension है ऐसा लिखा था तो बच्चो अभी एक सवाल हम देते हैं जो paper में पूछा है और वो question आप लगा के देख लो देखे इसके नेट एक सवाल लेते हैं देखो ये कोई wire frame है बच्चो ये कोई हम लोग wire का तार का कोई एक frame बनाते हैं बना रहा हूं ये frame है इसका length ना इधर के तरफ दो मीटर है और इधर की तरफ एक मीटर है नहीं तीन मीटर है थ्री मीटर है इधर थ्री मीटर है और इसको मैंने liquid surface पे रखा है और एक लोग आते हैं इसको खीच के ले जाएंगे अपने घर मदलब इसको उठाएंगे इसको उठाना है अब उठाने के लिए कितना force कम से कम लगाना है एफ पूछा है अब सवाल में क्या लिखा है required minimum force required minimum force to lift up to lift up wire frame wire frame of mass 100 gram required minimum force to lift up wire frame of mass 100 gram from from liquid surface required minimum force to lift up wire frame of mass 100 gram from liquid surface liquid surface पे है उसे से खिचना है liquid surface आफ surface tension आप surface tension 10 to power minus 2 newton per meter g की value 10 ले सकते हैं आप बच्चों ये सवाल का answer देना आगे होगा हाँ answer आई गया होगा तो 1.2 newton हाँ 1.2 newton सही है अब देखो जब आप लोगों से पूछा है कितना force लगाना पड़ेगा अभी जो आपने experiment किया था ना उसी तरह से लिख लो f बराबर mg और plus t into l effective क्यों बच्चों लोग अभी mg plus t plus t into l effective करना है mg कितना gram है इसका मास 100 gram 100 gram है तो gram को kilogram बना लो तो 100 gram को जब kilogram बनाओगे तो point 1 आ जाएगा g माने 10 आ जाएगा t माने 10 पावर मानिस 2 आ जाएगा l effective में देखो कितना liquid का contact length है तो liquid का contact length कितना है ये कोई plate तो है नहीं ये तो बाहर का frame है तो liquid का contact length एक अंदर है ना और एक contact length बाहर है तो contact length कितना हुआ अंदर भी है और बाहर भी है तो अंदर का perimeter 2 प्लस 2 2 इधर 2 इधर इतना हुआ 4 3 इधर और 3 इधर 6 4 10 तो अंदर 10 मीटर और बाहर भी 10 मीटर तो contact length कितना हुआ 20 मीटर हुआ तो T into L effective लिखोगे और L effective का मान ने 20 मीटर तो यहाँ पे 20 करोगे अब इसे calculation करोगे यह बाना जाएगा प्लस 0.2 आ जाएगा तो 1.2 Newton यह answer हो गया इतना force लगा के इसे उठाना पड़ेगा यह ऐसे सवाल आते हैं नीट के paper में इसे में बिल्कुल surface के question होते है surface tension में और जो पढ़े रहते हैं बच्चे उनको free का सवाल मिल जाते है तो property of liquid से आपको question आएगे और यही सब आएगे जो आप पढ़ रहे हैं इस समय इसे में इसको एक सवाल रहेगा अलग सकोशन देखना है ना पढ़ना है कभी कुछ नहीं देखना है जितना बताओ उतना ही सुनो बस वही सवाल हो वही आता है अब एक तो काम यह हो गया अब दूसरा एक और आर्टिकल डिसकस करेंगे उसको देखें आप अब आप लिखोगे surface synergy अब हम लोग पढ़ेंगे surface energy surface energy यहीं आता है कहीं भी surface energy आएगा तो यहीं आता है कहीं पर self energy आ रहा है तो यहाँ पर surface energy आता है surface energy भी potential energy है self energy भी potential energy जैसा है अब potential energy potential energy है ही है अब यहाँ वे surface energy है अब इस surface energy का evaluation कैसा है उसको देखते हैं देखिए यह मैंने कोई एक frame बनाया और बच्चो एक frame पर एक मैंने पतला सा तार ऐसे रखा यह तार है और इसके उपर इन दोनों के बीच में साबून का film देखते हैं साबून का जो बबिल बनता है वो पतला सा खिचा रहता है फिल्म पानी नहीं बोल रहा हूं देखो उसमें membrane जैसे रहता है वो फिल्म है समय इमेजिन कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं तो भी साबन खोल के देखना जाके उसमें एक membrane जैसे हो जैसे balloon होता है उसी तरह से वो भी balloon जैसा बना रहता है तो उसी को बोलते है film वो एक strip जैसी होगी तो ये film है अब इसके बीच में फिल्म है तो इसके बीच में कौन सा फोर्स लगेगा इंटरमालीकुलर फोर्स अगर इंटरमालीकुलर फोर्स लगेगा तो ये जो liquid का molecule होगा वो क्या करेगा इसे अपनी और खीचेगा तो liquid का molecule अपनी ओर खीच रहा है और ये जो force लगा रहा है वो कौन लगा रहा है? liquid molecule माने surface tension वाला जो force है intermolecular force है का सकते हैं आप ये intermolecular force है अब अपनी ओर खीच रहा है तो फिर हम क्या करेंगे? देखेंगे तो हम जानना चाहेंगे कितना उसके पास force है तो उसको जानने के लिए क्या करोगे? उसके ultra force लगा दो जान जाओगे अब हमने यहाँ पे force लगा दिया इदर लगा दिया इदर की तरफ अब ये external force लगा दिया और external force लगा दिया और इस external force के कारड है यह जो पॉइंट था यह खिशक कर यहां चलाया यह खिशक कर यहां चलाया इतना खिशक गया जब इतना खिशक गया तो फिल्म इतना फैल गया उसी तरह से जैसे हम इस्प्रिंग को खीच लें तो जब इस्प्रिंग को खीच लेंगे तो आपके पास ज्यादा इनरजी आ इस प्रिंग बिचारा क्या कर पाएगा? तो आपने जब खींश तो लिया लेकिन आपकी वो इनर्जी जो आपने लगाया किया आपको मिली? आपका लास हुआ? और कहां चली गई? इस प्रिंग में तो यहां कहां चली गई? फिल्म में इसलिए उसका नाम क्या पढ़ गया? सर्फेस इनर्जी वहां स्प्रिंग इनर्जी बना हाफ केक्स स्कॉयर तो यहां पे क्या बना? फिल्म इनर्जी फिल्म इनर्जी बने सर्फेस इनर्जी और यहां पे वो सर्फेस इनर्जी हो गया वो भी वो इनर्जी क्या किया इस्टोर कर लिया समझा है मेरी बात तो उसके अंदर इनर्जी आ गया अब हमें यहाँ पे निकलना है कितना मैंने वर्क किया वर्क अगेंस्ट इंटर माली क्यूलर फोर्स तो अब यहाँ पे लिखेंगे वर्क अगेंस्ट इंटर मालीकूलर फोर्स अब ये जो मालीकूलर फोर्स है वर्क अगेंस्ट इंटर मालीकूलर फोर्स को हम लोग नाम देते हैं सर्फेस इनर्जी जैसे आपने पढ़ा था ना वर्क अगेंस्ट इंटर मालीकूलर फोर्स इस नोन आज सर्फेस इनर्जी यहां पे इस जगा, इस situation ला, अब surface energy माने हम वरकड़न लिखेंगे, बच्चो वरकड़न अगर आपको लिखना है तो वरकड़न का formula क्या हुआ, force into displacement, fx, अब यह जो दूरी है, यह इतना displace हुआ है, कितना x, यहां देखो यह x से लगा देना, देखो क्या लिखा है, यह liquid य जब expand कर दिया, तो आपकी energy उसमें store हो गया, तो वही surface energy बन गया, अब f बराबर होगा, f बराबर होगा, t into, t into, l effective, यही तो पढ़े थे अभी, into x, अब length में width से multiply करो, तो area जाएगा, तो यहां पे आप लिखोगे, t into, t into, कौन सा area लिखोगे, पूरा area नहीं, यह white वाला area लिखोगे, अगर white वाला area जो है, निकालना है, तो आप क्या करोगे, इतने पूरे area में, इतने पूरे area में इतने area को minus करना पड़ेगा तो जब इतने में से इतने को minus करना पड़ेगा तो क्या किया area का change निकाला तो इस लिए L effective into x बराबर क्या हो जाएगा change in area this is the workadaan यह है formula workadaan बराबर क्या हुआ t into delta तो कितना वर्क हुआ, सर्फेस टेंशन इन्टू एरिया में कितना चेंज आ रहा, तो this is the work button, तो T इन्टू डेल्टा है आ रहा, अब बच्चों यहां पे लिखेंगे W बराबर T इन्टू फाइनल एरिया, माइनस इनिशियल एरिया, W बराबर T इन्टू डेल्टा है आ रहा, यहां रहा, अब देखो इसको, इस पर सवाल लेने मेरे को, कुश्चन लेके कुछ एक्जामपिल आपको दिखाते हैं, अब उसे ध्यान से समझना, नोट हो गया, आब इसका यूज कैसे करेंगे वो जड़ा एक्स्प्लेइन करता हूँ, अब जैसे मान लो की फाइनल एरिया, इनिशियल एरिया से ज़्यादा हो जाए, अगर फाइनल एरिया, इनिशियल एरिया से ज़्यादा हो जाए, तो इस कंडिशन में, वो जो फिल्म होगा, उसमें हीट अबजार्ब करने की कैपासिटी आ जाएगा, क्या जाएगा, हीट अबजार्ब करने की कैपासिटी आ जाएगा, और ए एफ ग्रेटर देन ए आई हो जाए, तो इसका मतलब यह हुआ, कि वो हीट को अबजार्ब करेगा, अब अगर कोई चीज़, हीट को अबजार्ब करेगा, तो फिर वहाँ पर हीटिंग होगा की कूलिंग होगा, लिक्विड में नहीं, जिस बाड़ी से हीट रिख लेगा, उसमें क्या होगा, कूलिंग होगा, उसका एक्जामपिल, जैसे माल लो, जब आप अभी होली खतम हुआ है, होली क्यों मना जाता है, यही समझाने के लिए, उसमें पिछकारी का काम क्या है पिछकारी से क्या होता है पानी को तोड़के फैलाया जाता है पिछकारी क्या करता है पानी को वो क्या करता है फैलाता है पिछकारी से पूरा आदमे को भिगो दिया जाता है थोड़े से रंग से पूरा भिगो दिया जाता है तो पिछकारी का काम क्या है पानी को तोड़ना और उसका सर्फेस एरिया को बढ़ा करना तो जब सर्फेस एरिया को बढ़ा कर दिया तो फाइनल एरिया जादा हो गया जब फाइनल एरिया जादा हुआ तो जिस आदमी के ऊपर वो पड़ा तो उसको तो जब उसकी पर पानी पढ़ेगा तो उसकी फिल्म बनेगी, फिल्म बनेगी एरिया ज़ादा हो जाएगा, तो जब एरिया ज़ादा हो जाएगा तो उस बाड़ी से हीट को निकालेगा, तो इस आदमी को क्या लगेगा ठंड लगेगा, कॉंपने लगेगा। इसलिगे जब जिसको ज्यादा बुखार हो जाता है, तो इसके सरीर पर पोउचा लगाया जाता है। वो डाक्टर कहते हैं कि पानी पानी से भीगो लो कपड़ा इसके आउसको थोड़ा पानी निचोड़ लो हलका पानी रहे तो उसके उपर ऐसे लगाओ तो पानी पोछा तो ऐसे लगता है तो उसके उपर क्या करते हैं कि पानी का एक फिल्म बनाते हैं तो फिल्म बनाते हैं, तो फिल्म क्या करता है, उसके बाड़ी से हीट तेजी से खींचता है, इसलिए उस आजमी को थोड़ा रिलीफ मिलता है, नहीं तो इतना टेमपरेचर बाड़ी का बढ़ेगा, उसका जो ब्रेन की नर्व हैं, वो फट जाएंगी, ब्रेन हैमरेज हो ज जाएगा इसलिए डाक्टर बोलता है कि इसका टेंपरेचर बढ़ने मत देना और उसके लिए हम लोग क्या करते हैं फिल्म बनाते हैं इसलिए जब आप नहां लेते हैं और अगर सरीर को ना पोछे तो थोड़ी देर बाद ठंड से थर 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 कापने लगेंगे क्योंकि वहां भी घटना हो रहा है कि जहां भी फिल्म बनेगा एरिया बढ़ेगा तो हीट अबजार्ब करने की कैपासिटी बढ़ जाएगा वो जो बाल बनवाने जाते हैं तो मुझ पे इस्प्रे करता है तो देखो फिर फूरा आजमी ठंड से काफ जाता है तो समझ गे नहीं बताना था अब एक सवाल लगाना इसी पर अब एफ ग्रेटर देन एई सवाल लिखिये है रेक्वार्ड वर्क यहां पर एफ एई में हम लोगों ने कौन सा इफिट देख रहे हैं अभी जो हम बात कर रहे थे कौन सा इफिट पूलिंग पूलिंग अफ बाड़ी कुलिंग अफ बाड़ी आन विच लिक्विड इस्प्रे और फार्मेशन फिल्म फार्मेशन बस ए लिखो इत्मा लिखो अन विच लिक्विड विल इस्प्रे जैसपे लिक्विड इस्प्रे किया जाएगा उस बाड़ी का कौलिंग होगा अब एक सवाल इखो एक कौशन और इस्प्रे कौशन लेना रिक्विड वर्क दो विच drop-off radius or brick into into small n identical droplets small n identical droplets droplets bracket में लेक्व लेना surface tension T surface tension बच्चो T लिखा हुआ अब देखो इसका answer मैं निकालने जा रहा हूँ इसमें question में क्या लिखा है कि एक drop है और उसको आपने छोटे-छोटे drop में break कर दिया जैसे देखो एक drop है समझ लो तब लिखो अब थोड़ा सा रोग जाओ यह drop है इसका radius R है आर है इसको आपने छोटे-छोटे droplets में ऐसे तोड़ दिया बहुत सारे droplets हो गया है यह बहुत है ऐसे break हो गया यही तो होता है ना इसमें यही हुआ quenching break कर दिया अब हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे 4 by 3 pi r cube यह बड़ा बराबर n into 4 by 3 pi r cube तो इससे जब simplify करोगे तो इसमाल r बराबर आजाएगा r upon n power 1 by 3 तो जो छोटे वाले drop है ना उनका radius यह इसमाल r आजाएगा अब बच्चो वरकडन लिखोगे वरकडन बराबर formula direct बताना चाहिए आपको t into delta a तो t into delta a माने final area minus initial area अब final area क्या होगा n into 4 pi r square मतलब एक drop plate होता तो 4 pi r square n है तो n into 4 pi r square initial में क्या है 4 pi r square बच्चो समझ नहीं आ रहा क्या जा नहीं समझ आएगा न तो expand कर रहे न पेपर में ही सब आएगा और इसमें कुछ है नहीं बहुत पुरानी physics है यह इतना ही बना है इतना ही पूछे जाते हैं तब से जब से बना था r square इसको जब रखोगे तो n power 2 by 3 आ जाएगा minus 4 pi r square आ जाएगा अब आप लिखोगे t into 4 pi r square तो कामन ले लो तो अंदर आ गया n power 1 by 3 minus 1 जैसे दो वर्क अड़ा इतना वर्क आपको करना पड़ेगा आप केतने drop let's बनेंगे उस ही से आप calculation कर लेना बच्चो जितना ज़्यादा drop let बनेगा उतना ज़्यादा आपको work करना पड़ा तो required work हो समझा रहा है तो यह work कितना work हुआ तो अगर उसमें से heat निकालना होगा तो हमें liquid को क्या करना चाहिए फैलाना चाहिए तो उसमें से क्या करेगा heat release हो जाएगा तो आप यह भी लिख सकते हैं जैसे w है तो इससे लिख सकते हैं कि amount of heat released इसलिए temperature down आता है amount of heat released amount of released heat लिखो amount of released heat बराबर t into 4 pi r square n power 1 by 3 minus 1 और जो heat release होगा mc delta theta बराबर आया t into 4 pi r square n power 1 by 3 minus 1 heat का formula होता है mc delta theta मास होता है volume 4 by 3 pi r cube into density into c into delta theta बराबर t into 4 pi r square n power 1 by 3 minus 1 अब अच्चो कितना temperature में change आया यह 4 pi 4 pi कड़ जाएगा 3t n power 1 by 3 minus 1 divided by rho c और r देखो यही आ रहा है check करो यह इतना temperature में change आयेगा समझा रहा है अगर कितना drop का radius था और कितने टुकडे टूटे यह पता चल जाए तो कितना body का temperature down जाएगा निकल जाएगा कितना temperature घठाना है अब पड़ा लिखा doctor होगा तो वो समझा के बताएगा कि तुम इतना पानी लेना तो इतना इसमें इतना कर लेना तो इससे इतना temperature down आ जाएगा और उसका जीवन बच जाएगा तो हम किसी body का temperature कितना down करना चाहते हैं वो मैं calculate करता हूँ तो बच्चों आपके exam में सवाल तो यही आता है लेकिन आप मेरे से पढ़ रहे हैं तो इसका future effect यह है कि हम यह निकालना चाहते हैं कि temperature में कितना decrement होगा मालो paper में दे दे तो आप निकाल सकते हो सही है अगर कम radius है और ज्यादा drop तूट जाए